साथियो, चुनौती के इसी समय में ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्टेशन को आसान करने के लिए भारतीय रेल भी आगे आई है। ऑक्सीजन एक्सप्रेस, ऑक्सीजन रेल ने सड़क पर चलने वाले ऑक्सीजन टैंकर से कहीं ज्यादा तेजी से, कहीं ज्यादा मात्रा में ऑक्सीजन देश के कोनेकोने में पहुंचाई। माताओं बहनों को ये सुनकर गर्व होगा कि एक ऑक्सीजन एक्सप्रेस तो पूरी तरह महिलाएँ ही चला रही हैं। देश की हर नारी को इस बात का गर्व होगा। इतना ही नहीं, हर हिंदुस्तानी को गर्व होगा। मैंने ऑक्सीजन एक्सप्रेस की एक loco pilot Sireesha Gajni ji को मन की बात में आमंत्रित किया है। Sireesha Ji नमस्ते।
नमस्ते सर, कैसे हैं सर?
मैं बहुत ठीक हूँ। Sireesha Ji, मैंने सुना है कि आप तो रेलवे पायलट के रूप में काम कर रही हैं और मुझे बताया गया कि आपकी पूरी महिलाओं की टोली ये ऑक्सीजन एक्सप्रेस को चला रही है। Sireesha Ji, आप बहुत ही शानदार काम कर रही हैं। कोरोना काल में आपकी तरह अनेक महिलाओं ने आगे आकर कोरोना से लड़ने में देश को ताकत दी है। आप भी Nari Shakti का एक बहुत बड़ा उदाहरण हैं। लेकिन देश जानना चाहेगा, मैं जानना चाहता हूँ कि आपको ये मोटिवेशन कहाँ से मिलता है?
सर, मुझको मोटिवेशन मेरा फादर मदर भी है सर। मेरा फादर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है sir. Actually I am having two elder sisters. We are three members, ladies only. But my father giving very encourage to work. My first sister doing government job in bank work and I am settled in railway. My parents only encouraging me.
अच्छा Sireesha Ji, आपने सामान्य दिनों में भी रेलवे को अपनी सेवाएँ दी हैं, ट्रेन को स्वाभाविक चला है, लेकिन जब ये एक तरफ ऑक्सीजन की इतनी मांग और जब आप ऑक्सीजन को लेके जा रही हैं तो थोड़ा जिम्मेदारी भरा काम होगा, थोड़ी और जिम्मेवारी होगी। सामान्य गुड्स को ले जाना अलग बात है, ऑक्सीजन तो बहुत ही डेलिकेट भी होती है चीजें, तो क्या अनुभव आता था?
मैं हैप्पीली फील किया ये काम करने के लिए। ऑक्सीजन स्पेशल देने के टाइम में सभी देखिए सेफ्टी का wise, formation wise any leakage है। नेक्स्ट Indian Railway भी सपोर्टिव है सर। ये ऑक्सीजन चलाने के लिए मुझको ग्रीन पाथ दिया ये गाड़ी चलाने के लिए। 125 kilometres one and half hour में रीच हो गया। इतना रेलवे भी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लिया, मैं भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है सर।
वाह! चलिए Sireesha Ji, मैं आपको बहुत बधाई देता हूँ और आपके पिताजी माताजी को विशेष रूप से प्रणाम करता हूँ, जिन्होंने तीनों बेटियों को इतनी प्रेरणा दी और उनको इतना आगे बढ़ाया और इस प्रकार का हौसला दिया है। और मैं समझता हूँ ऐसे माँबाप को भी प्रणाम और आप सभी बहनों को भी प्रणाम, जिन्होंने इस प्रकार से देश की सेवा भी की और जज्बा भी दिखाया है। बहुत बहुत धन्यवाद Sireesha Ji.
धन्यवाद सर, थैंक यू सर। आपका ब्लेसिंग चाहिए सर मुझको।
बस परमात्मा का आशीर्वाद आप पर बना रहे, आपके माता पिता का आशीर्वाद बना रहे। धन्यवाद जी।
धन्यवाद सर।